फ्रहन आपने पितली वीडिय में तो दिखाओगा कि हिरनेक्ष का वद्ध हो गया तो फिर हिरनेक्षिपूर बहुत ख्रोथी तो हुआ कि मेरे बाई को विश्णु ने मारा अभी मैं भी उन्सका अंप करोगा तो आपको पताओगा ब्रहमदी ने हिरनेक्षिपूर को तो वर्दान दिया था ना वो दिख में मरें गेह रात में ना अस्त्र से ना शत्र से अमनुष्य से ना जानवर से ना वो अंदर मर सकता था ना भार तो फिर वो सोच लगा कि मैं बगवानू कि कि वो मर नहीं सकता तो फ्रेंस वो तो मूर्थ था और फिर ना वो ना सारे लोग को मारता था जो भी भगवान इसनु का नाम जबता था और ना उतना का अपने पूत्र प्रलाद को भी मननाई का कोशिश किया माउंटन से नीचे फिका गरम तेल में जलाया प्रलाद मारत को हातियों की बीच बे डाला लेकिन सथे वो भगवान जी का नाम जबता था सर्पो के बीच डाला लेकिन प्रलाद को मार नहीं पाए कि कि प्रलाद जी भगवान विष्णु का नाम जबते थे फिर हर बाज कुछ होता था प्रलाद जी को फिर उप कृष्टा का नाम लेते थे फिर कृष्टान को बचाते थे कितनी कोशिश की हिरंद्या कशिपूर ने प्रलाद जी को मार निकले लेकिन वो मरे ने वो जीविती रहे तो कभी आपने सोचा फ्रेंड्स कि हिरना कुछ पूस तुनिंग मैंन है लेकिन उनके पूत्र पर लात कैसे बागते निकले तो फिर मेरी अखली वीडियो ज़रूर देखना